हाल के दिनों में शेहर में वे आपरादी घटनाओं पर से बखोवी परदा उठाने वम शेहर में अम्नुशयन स्थापित करने का श्रे पूर्वी सिंभूं के पुलिस कप्तान अनुप्टी मैथू को जाता है। इसे ध्यान में रखते विए ही AMG News की टीम ने SSP को आज सम्मानित किया। हाल के दिनों में शेहर में घटे आपरादी घटनाओं पर से पुलिस कप्तान ने बखोवी परदा उठा लिया है और आरोपियों को सलाखों के पीछे पहुचाने में एहम भूमी का अदा किया है। उनकी इस कारे कुशलता के लिए टीम AMG News ने उन्हें सम्मानित किया। राजधानी राचिस्तित सूचना भवन में मुख्यमंत्री सीधी बात कारिक्रम में शामिल हुए इस दोरान उन्होंने उपस्तित लोगों से उनकी समस्याएं सुनी और यतायत समाधान का आश्वासन भी दिया। राजधानी राचिस्तित सूचना भवन में आज जन्द समबाद का युजन किया गया मुख्यमंत्री रगवर्दास उनके प्रधान सच्योग संजे कुमार समेत अन्य गर्णमाने वेक्ति इस जन्द समबाद में शामिल हुए। सीधी बात कारेक्रम के माध्यम से राजब भर के फर्यादी अपनी समस्याओं को लेकर यहां पहुँचे थे। मुख्यमंत्री ने बारी-बारी से सबकी समस्याओं सुनी और यथा शिग्र निदान का भरुसाल लोगों को दिलाया। इस दौरान मुख्य मंत्री ने समस्याओं को पाटने के लिए संबंधित विभागों के प्रतिनीडियों को जरूरी दिशाने देश भी दिया. नौ वर्ष की तैयारी के लिए जमशित्पु शहर सजधश कर तयार हो चुका है. शहर के प्रमुप पिकनिक स्थलों की सापसफाईय वंस्तुरक्षा पर इस बार विशेश ध्यान दिया जा रहा है. देखिए एमजी विशेश. वैसे तू नौ वर्ष पर शहर में विशेश ध्यान दिखने को मिलता है क्यूंकि न केवर शहर बलकी. शहर के बाहर से भी सैलानी जमशितपु शहर में नौ वर्ष पर पिकनिक वा मस्ती के लिए आते हैं. जमशितपुर के प्रमुप पिकनिक स्थल जैसे जुबले पार्क, डिमना लेक, तिलको थीम पार्क, हुटको डैम आदी में बड़ी संख्या में पिकनिक के लिए सैलानीों के भीर उमर पड़ती है. वैसे जुबले पार्क शहर के बीचो बीच होने के कारण यहां फैमली की भीर ज्यादा देखने को मिलती है, हलाकि जुबले पार्क में जिसको प्रबंधन द्वारा पार्क में खाना पकाने पर प्रतिवन्द लगा दिया गया है, पर लोग यहां बाहर से खाना लाकर खा स जी देखें अभी तो विंटर सीजन स्टार्ट हो गया है और जमशेदपूर के सिटिजन्स के लिए हम लोग ने टादा स्टील ने काफी सारे पार्क्स बनाये हैं, मेरे तरफ से एक ही दो अन्रोद रहेगा, रिक्वेस्ट रहेगा for citizens of जमशेदपूर के कोई भी पार्क की सुन्दरता service provider जैसे आज जिसको है, उसको तो effort लगाना पड़ता है, पर जब तक public और service provider दोनों एग दिशा में नहीं सोचेंगे, कोई भी पार्क और कोई भी public facility जो है, वो साफ और सुन्दर नहीं दिख सकती है, लोगों से ये request हम लोग करेंगे, कि आप अपने घर से पाइदा उठाईए उसका आनन दीजिए, कि जहां पर भी आज आप खाते हैं, आप अपना जो garbage जो आप जनरेट करते हैं, जो आप अपना waste जनरेट करते हैं, कई जगे पर आपकी hanging bins हैं, बड़े bins हैं, वहां पर आप जाके वहां पर आप फेकें, और पूरे पार्क में ऐ ऐसा लगे कि पार्क हमेशा साफ हैं, वहीं अगर बात करें शेहर के बाहर के पिकनिक्स थलो की, तो डिमना लेक जैसे जगों पर जिलाप्रशासन के द्वारा व्यापक तैयारी की जा रही है, इस बाद जिलाप्रशासन ने सैलानियों की सुरक्षा को लेकर ज्यादा सतरक बाता बरती है, जिलाप्रशासन की उसे पर्याप्रशा मातरा में सुरक्षा बल तथा, साधे लिवास में भी पुलिस बल यहां मौजूद रखा जाएगा इस बार नए वर्श के उपलक्ष में होटलों पर होने वाले कारिक्रमों में भी जिलाप्रशासन की नजर बनी रहेगी, साथी साथ बाइक पर हुर्दम करने वालों पर भी जिलाप्रशासन की पहनी नजर होगी बाइक पर हुर्दम करने वालों पर इस बार पुलिस का दंडा भी चलेगा नमस्कार मैं सुमित कुमार स्वागत है आपका एमजी विशेस में दोस्तो साल का आखरी समय यानि इस साल को विदा करने और 2017 को स्वागत करने का समय आ चुका है और स्वागत करने के साथ ही जो है शेहरवासी पिकनिक की धूम में नजार आते हैं शहर ही नहीं, शहर के बाहर से भी, शहर के बाहर से ही नहीं, राज्जी के बाहर से भी लोग शहर में, जमशितपुर सहर में पिकनिक मनाने के लिए आते हैं, चुकि जमशितपुर सहर में काफी सारे पिकनिक स्पोर्ट्स है, अगर हम बात करें डिमना लेक की, डिमना डैम की तो डिमना डैम एक ऐसा जगा है जहां प्रकृतिक वातावरन को साथ में रखते हुए लोग यहां पिकनिक मनाते हैं चुकि डिमना डैम में पेड़ों की संख्या जो है काफी ज़ादा है और लोग स्वच परियावरन में पिकनिक मनाने के लिए यहां ज़्यादा तर आना पसंद करते हैं लेक का जो एक अलग मज़ा होता है वो डिमना लेक में देखने को मिलता है चुकि यहां लेक जो है काफी बड़ी है हाला कि इस बार जिला प्रसाशन के द्वारा सुरक्षा के लिए भी ब्यापक इंतिजामात किये जा रहे हैं सुरक्षा के लिए परियाप मात्रा में सुरक्षा बल जिला प्रसाशन के द्वारा तैनात किया जा रहा है आपको बता दे कि इस बार साधे लिवास में भी साधे लिवास में भी जो है सेलानियों के बीचों बीच सुरक्षा बल मौजूद रहेंगे जिला परसासन के द्वारा तैनात किया जा रहा है सुरक्षबल मौजुद रहेंगे हलाकि शहर के बीच में और भी कई पिकनिक स्पोर्ट है जहां भी क्या भी सुरक्षा इंतिजाम तैनात किया जा रहा है सुरक्षा पुक्ता इंतिजाम किया जा रहा है इस बार सैलानियों के लिए और अगर बात करें डिमना डैम की तो यहाँ पे जादा वीड उमरती है इस कारण से यहाँ सुरक्षा विसेज ध्यान इस बार जिला परशाशन दुबारा दिया जा रहा है कैमरा परशन अस्तो सोजा का साथ सुमिझ जा एमजी नियूस चमशेद पूर